से अपनी पब्लिक। लो जी मुकाबला शुरू होता हुआ double wicket cross scheme आफताब मीरपुर से और मेजर अंसारी मेजर बसेड़ी से। 5-5 ओवर का ये मैच, 4-4 बैटिंग और टोटल 6 फील्डर। लो जी इस cross scheme का टॉस हुआ और टॉस जीतकर मेजर ने बॉलिंग करने का फैसला किया। क्रीज पर आ पहुंचे आफताब भाई और बॉलिंग हैंड पे रेडी मेजर अंसारी। 5-5 ओवर का ये मैच, 6 फील्डर 4 विकेट। क्रॉस ये स्कीम होने जा रही है आज फैल्कन क्रिकेट ग्राउंड पर। काफ़ी शानदार ये ग्राउंड। लो जी पहली बॉल लेकर आते हैं मेजर अंसारी, पहली बॉल और पैर से टकराई, डॉट आती है पहली बॉल। लो जी ओवर की दूसरी बॉल लेकर आते हैं फिर से मेजर और भाई साहब इस बार लॉन्ग ऑफ लॉन्ग ऑन की जानिब से पहला छक्का निकलता हुआ सर आफताब के बल्ले से। 2 बॉल 6 रन होता हुआ स्कोर। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से और इस बार हवा में बॉल देखना होगा और थर्ड मैन की जानिब जाती है बॉल और 4 रन आते हुए 3 बॉल 10 रन होता हुआ स्कोर। लो जी चौथी बॉल लेकर फिर से मेजर और बहुत ही अच्छी स्लोअर बॉल और बहुत ही अच्छी फील्डिंग नान द्वारा, कीपिंग पर नान खड़े हैं। लो जी ओवर की सेकंड लास्ट बॉल लेकर आते हैं फिर से मेजर और भाई साहब बहुत अच्छी बॉल ये भी बल्ले से उतरती हुई पर फील्डर उधर मौजूद देखना होगा और 4 रन मिस फील्ड द्वारा 4 रन आते हुए। लो जी ओवर की लास्ट बॉल लेकर आते हैं फिर से मेजर और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार स्क्वायर लेग की जानिब से पर फील्डर मौजूद और ये भी मिस फील्ड 4 रन आते हैं। एक ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 18 रन विदाउट लॉस्ट। दूसरे ओवर की पहली बॉल लेकर और भाई साहब बहुत ही तगड़ा छक्का इस बार स्क्वायर लेग की जानिब से, रन 6 आते हुए 7 बॉल 24 रन होता हुआ स्कोर। आफताब का काफ़ी ताबड़तोड़ बैटिंग करने के लिए जाने जाते हैं। आफताब मीरपुर से आते हैं, गढ़ मीरपुर से आते हैं। लो जी ओवर की दूसरी बॉल लेकर फिर से और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार ये लॉन्ग ऑन की जानिब पर अच्छी फील्डिंग इस बार फील्डर द्वारा और ये डॉट आती हुई 8 बॉल 24 रन होता हुआ स्कोर। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से मेजर और बहुत ही अच्छी डिप बॉल पर फील्डर मौजूद देखना होगा और अच्छी फील्डिंग इस बार, ये भी डॉट आती है बैक टू बैक। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से मेजर और भाई साहब इस बार डायरेक्ट लॉन्ग ऑफ और रन 6 आते हुए दूसरा छक्का निकलता हुआ दूसरे ओवर से आफताब के बल्ले से। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से मेजर और बहुत ही अच्छी कटर बॉल ये देखना होगा पर गैप में और रन 4 आते हुए। लो जी दूसरे ओवर की लास्ट बॉल लेकर आते फिर से मेजर और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार फिर से गैप में खेला गया पर फील्डर मौजूद भागते हुए देखना होगा और अच्छी फील्डिंग।
2 ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 34 रन बिना किसी नुकसान के। लो जी तीसरे ओवर की पहली बॉल लेकर फिर से मेजर, और भाई साहब बहुत ही तगड़ा छक्का इस बार मिड विकेट की जानिब से रन 6 आते हुए। स्वागत हुआ फिर से छक्के से। लो जी ओवर की दूसरी बॉल लेकर फिर से, और बहुत ही, और ये कैच मिस कर दिया है इस बार, डोट आती हुई। लो जी ओवर से 2 बॉलों पर एक छक्का था और ओवर की तीसरी बॉल लेकर आते हुए फिर से मेजर अंसारी, पहली ये स्कीम आती हुई, और भाई साहब इस बार लॉन्ग ऑफ रन 6 आते हुए। काफी लंबे लंबे छक्के मारने के लिए जाने जाते आफताब। लो जी अगली बॉल लेकर इस बार साइड चेंज की राउंड 10 आते हुए, और भाई साहब बहुत ही अच्छी शॉट ये गैप में खेला गया पर फील्डर मौजूद पीछे, और अच्छी फील्डिंग डोट आती हुई। 4 बॉलों पर 2 छक्के आते हुए इस ओवर से। लो जी ओवर की सेकंड लास्ट बॉल लेकर फिर से मेजर, और भाई साहब काफ़ी चढ़ गया ये बॉल और लगभग ये भी डोट आती हुई। लो जी ओवर की लास्ट बॉल लेकर आते हुए फिर से, और भाई साहब काफ़ी चढ़ में इस बार, और अच्छी फील्डिंग फील्डर द्वारा। 3 ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 46 रन बिना किसी नुकसान के। 3 ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 46 रन बिना किसी नुकसान के। आफताब गढ़मीरपुर। लो जी हल्के विश्राम के बाद ये मैच फिर से शुरू होता हुआ। 3 ओवर 46 रन, कोई विकेट नहीं गिरा अभी तक आफताब का। लो जी चौथे ओवर की पहली बॉल लेकर आते हैं मेजर, और भाई साहब ये भी बॉल बल्ले से उतरती हुई, बॉल हो जाएगी डॉट। 19 बॉल 46 रन। लो जी ओवर की दूसरी बॉल लेकर आते हुए फिर से, और भाई साहब इस बार का तो नाक की सीध से रन 6 आते हुए। लो जी ओवर की तीसरी बॉल लेकर फिर से, और भाई साहब ये बॉल हवा में देखना होगा, और बहुत अच्छा कैच, पहला विकेट गिरता हुआ आफताब का। 3 बॉलों पर एक ही छक्का आया इस ओवर में। लो जी ओवर की चौथी बॉल लेकर फिर से मेजर, और भाई साहब इस बार स्क्वायर लेग और फील्डर के ऊपर से रन 6 आते हुए। 4 बॉलों पर 2 छक्के आते हुए इस ओवर से भी। लो जी ओवर की सेकंड लास्ट बॉल लेकर फिर से मेजर, और ये काफ़ी तेज गति गेंद शरीर से टकराई, डोट आती, 5 बॉलों पर 2 छक्के होते हुए। लो जी ओवर की लास्ट बॉल लेकर फिर से मेजर, और भाई साहब उससे भी तगड़ा छक्का इस बार मिड विकेट की जानिब से रन 6 आते हुए। 4 ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 58 रन 1 विकेट के नुकसान पर आफताब गढ़मीरपुर। लो जी पांचवें ओवर की पहली बॉल लेकर फिर से मेजर, और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार ये गैप में खेला गया, और भाई साहब बहुत तगड़ी फील्डिंग इस बार बिल्ली की, बहुत तगड़ी फील्डिंग। लाठड़ देवे के फील्डर भी सारे ही चीते हैं कतई। 4 रन बचाए अपने बॉलर के लिए।
लो जी ओवर की दूसरी बॉल लेकर आते हुए फिर से आफताब, और भाई साहब इस बार तो बिल्ली के भी ऊपर से निकल जाएगा ये शॉट, रन 6 आते हुए। लो जी ओवर की तीसरी बॉल लेकर आते हुए फिर से और डायरेक्ट इस बार फिर से स्क्वायर लेग देखना होगा और रन और 4 रन आते हुए। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से मेजर, और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार कवर्स पे 1 बाउंस 4 रन आते हुए, बैक टू बैक 2 चौके आते हुए आफताब के बल्ले से। जी ओवर की सेकंड लास्ट बॉल लेकर और भाई साहब ये बॉल हवा में देखना होगा पर फील्डर मौजूद और बहुत अच्छी फील्डिंग, 4 रन फिर से बचाते हुए फील्डर, डोट आती हुई। लो जी अपनी पारी की लास्ट बॉल लेकर आते मेजर, और भाई साहब काफ़ी लंबा छक्का था हुआ इस बार लॉन्ग ऑन की जानिब से, रन 6 आते हुए और इनिंग की समाप्ति। और माफ़ करना ये बॉल फट गई है, ये बॉल दोबारा से डाली जाएगी। इस इनिंग की लास्ट बॉल थी जिस पे छक्का लगा था पर बॉल फट गई, इसलिए डेड बॉल हो गई है। लो जी इनिंग की लास्ट बॉल लेकर आते हैं मेजर अंसारी, पिछली बॉल फट गई थी, फाड़ दी इस बार आफताब ने, और भाई फिर से डायरेक्ट बॉल ये पर फील्डर मौजूद और बहुत अच्छी फील्डिंग फील्डर द्वारा। 5 ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 78 रन। अब 5 ओवर में 80 रन लगाने हो गए मेजर अंसारी को। मिलते हैं अगली इनिंग में। और भाई अगर तुम यहाँ तक पहुँच गए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सेकंड इनिंग शुरू होती है और क्रीज पर आ पहुँचे हैं मेजर अंसारी। जीतने के लिए 5 ओवर में लगाने होगी 80 रन और विकेट है 4। लो जी पहली बॉल लेकर आते हुए और बहुत ही अच्छा शॉट इस बार ये गैप में खेला गया, देखना होगा, और रन 4 आते हैं पहली बॉल से। लो जी ओवर की दूसरी बॉल लेकर आते हैं फिर से आफताब, और भाई साहब इस बार का तो 9 के सीध से रन 6 आते हैं, 2 बॉलों पर 10 रन निकलते हुए मेजर अंसारी के बल्ले से। काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं और लंबे लंबे हिट लगाने के लिए भी जाने जाते हैं मेजर अंसारी। लो जी 2 बॉल 10 रन, ओवर की तीसरी बॉल लेकर आते हैं फिर से, और भाई साहब ये बॉल देखना होगा हवा में पर फील्डर मौजूद अजरू भाई, और ये लगभग डोट आती हुई। 3 बॉल 10 रन होता हुआ स्कोर। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब, और भाई साहब ये बॉल हवा में देखना होगा और बॉलर खुद आते हुए नीचे बॉल के, और ये पहला झटका लगता हुआ मेजर अंसारी को। अब विकेट बचे हैं 3। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब, और भाई साहब ये भी बॉल बल्ले से उतरती हुई, और ये भी डॉट आती, 5 बॉल 10 रन होता हुआ स्कोर। लो जी ओवर की लास्ट बॉल लेकर फिर से आफताब और भाई साहब बहुत अच्छी बॉल ये भी काफ़ी हाइट के साथ। और ओवर की समाप्ति, एक ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 10 रन 1 विकेट के नुकसान पर। अब लगभग 4 ओवर में 70 रन चाहते हुए पूरे पूरे। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार ये कति नाक की सीट से खेला हुआ और फील्डर मौजूद और अच्छा कैच फील्डर द्वारा दूसरा झटका लगता हुआ है मेजर अंसारी को। लो जी 23 बॉल 70 रन चाहते हुए मेजर अंसारी को। ओवर की अगली बॉल लेकर फिर से आफताब और बहुत अच्छी बॉल ये भी, बहुत अच्छी फील्डिंग और ये भी डॉट आती हुई। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब और बहुत ही अच्छा इस बार हल्के हाथों से खेला गया है थर्ड मैन की जानिब और रन हो जाएंगे 4। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब और बहुत ही अच्छा शॉट इस बार स्क्वायर लेग की जानिब खेला गया है पर फील्डर मौजूद और ये भी डॉट आती हुई, अच्छी फील्डिंग सरफराज द्वारा। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब और भाई साहब इस बार मिड विकेट देखना होगा और रन 6 आते हुए। लो जी ओवर की लास्ट बॉल लेकर आते हैं फिर से आफताब और बहुत अच्छा शॉट इस बार ये फिर से थर्ड मैन की जानिब जाती बॉल और रन हो जाएंगे 4 रन हो जाएंगे। 2 ओवर की समाप्ति पर स्कोर जा पहुंचा है 24 रन 2 विकेट के नुकसान पर मेजर अंसारी बसेड़ी से। लो जी 18 बॉल अब लगभग 56 रन चाहते हुए मेजर अंसारी को। लो जी तीसरे ओवर की पहली बॉल लेकर आते हैं फिर से आफताब और डायरेक्ट फुल टॉस और उससे तगड़ा शॉट रन 6 आते हुए पहली बॉल से। लो जी 17 बॉल 50 रन चाहते हुए पूरे पूरे। ओवर की दूसरी बॉल लेकर फिर से आफताब और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार फिर से पर फील्डर मौजूद उधर और अच्छी फील्डिंग प्रधान द्वारा और डॉट आती हुई। 16 बॉल 50 रन चाहते हुए अब। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब और भाई साहब काफ़ी गति के साथ फेंकी गई ये बॉल, बीट करती हुई बल्लेबाज को डॉट आती हुई। लो जी 15 बॉल 50 रन चाहते हुए काफ़ी टफ चलता हुआ ये मुकाबला और भाई साहब फिर से बैक टू बैक देखना होगा पर फील्डर के ऊपर से रन 6 हो जाएंगे। 14 बॉल 44 रन चाहते हुए काफ़ी फंस कर चलता हुआ ये मुकाबला। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से आफताब 14 बॉल 44 रन चाहते हुए और भाई साहब बहुत ही अच्छी बॉल इस बार कतई जड़ में और 13 बॉल 44 रन चाहते हुए डॉट आती हुई ये भी। लो जी 13 बॉल 44 रन। अगली बॉल लेकर फिर से आफताब और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार गेम में खेला गया और रन आते हुए 4। अब 2 ओवर में ओनली 38 रन चाहते हुए अभी भी मैच से बाहर नहीं मेजर। देखते हैं ये कमाल कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं। आज पहली ये स्कीम हमारे चैनल पर मेजर अंसारी की।
लो जी कुछ रेस्ट के बाद ये स्कीम फिर से शुरू होती हुई। अब 2 ओवर में लगभग 40 रन लगाने हो गए मेजर अंसारी को। 2 विकेट है अभी भी पास में। लो जी पहली बॉल लेकर ओवर की लेग साइड की वाइट आती हुई इस बार। लो जी ओवर की पहली बॉल लेकर आते हुए फिर से आफताब फेस करेंगे मेजर अंसारी। और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट इस बार पॉइंट की जानिब पर फील्डर मौजूद उधर और डॉट आती हुई ये भी 11 बॉल 40 रन चाहते हुए। अब 11 बॉलों पर लगभग लगभग 7 बाउंड्री। लो जी ओवर की दूसरी बॉल लेकर फिर से आफताब 11 बॉल 40 रन चाहते हुए। और भाई साहब इस बार मिड विकेट पर रन 6 आते हुए। अब 10 बॉलों पर लगभग 34 रन चाहते हुए। लो जी 10 बॉल 34 रन चाहते हुए अगली बॉल लेकर फिर से आते हुए आफताब। और भाई साहब इस बार बैक टू बैक और रन 4 आते हुए। 9 बॉल 30 रन चाहते हुए। लो जी 9 बॉल, लो जी 9 बॉल 30 रन चाहते हुए। 9 बॉल 30 रन। और भाई साहब लंबा, काफी लंबा छक्का निकलता हुआ मिड विकेट की जानिब से और रन 6 आते हुए। अब 8 बॉलों पर 4 छक्के, मतलब लगभग 24 ही रन चाहते हुए मेजर अंसारी को काफी बड़ा नाम ये उत्तराखंड वेस्ट का। लो जी अगली बॉल लेकर फिर से और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट पर इस बार गैप में जाती है बॉल, देखना होगा। और अच्छी फील्डिंग फील्डर द्वारा अब 7 बॉलों पर लगभग 4 बाउंड्री चाहती हुई। लो जी 7 बॉल 24 रन चाहते हुए अगली बॉल लेकर फिर से और भाई साहब बहुत अच्छी बॉल ये भी टोट आती है। एक ओवर में लगभग 4 छक्के चाहते हुए। लो जी एक ओवर 4 छक्के चाहते हुए अब। और भाई साहब पहला लेते हुए आफताब 5 बॉलों पर 3 छक्के चाहते हुए। लो जी 5 बॉल 3 पूरे पूरे छक्के चाहते हुए अगली बॉल लेकर। और भाई साहब इस बार वाइट आती हुई। लो जी 5 बॉल 3 छक्के चाहते हुए। और भाई साहब बहुत ही अच्छा शॉट पर इस बार फील्डर मौजूद और डॉट आती है। 4 बॉलों पर 3 छक्के चाहते हुए। लो जी 4 बॉल 18 रन चाहते हुए। और इस बार देखना होगा नहीं खुले हाथ अंपायर के। और अब 3 बॉलों पर 3 छक्के चाहते हुए। लो जी 3 बॉल 3 बाउंड्री चाहती हुई वाइट आती हुई इस बार लेग साइड की। लो जी 3 बॉल 3 बाउंड्री। और भाई साहब बहुत ही अच्छा है शॉट और ये स्कीम प्लस होते हुए आफताब। और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी क्रिकेट प्रेमी प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें भाई।